हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग कक्षा दस के सामाजिक विज्ञान की worksheet करेंगे, worksheet ग्यारह नंबर। और आप लोग यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। और आज के worksheet में सब्जेक्ट है संघवाद। संघवाद को हमने पीछे पढ़ा है और इसको थोड़ा आगे आज डिटेल्स में पढ़ते हैं। तो इसमें हमें जानना है कि किसी भी संघीय व्यवस्था की तरह अपने देश में भी संविधान के द्वारा, किसके द्वारा? संविधान के द्वारा केंद्र और राज्य सरकारों के बीच विधायी कानूनी अधिकारों के बंटवारे के लिए तीन अनुसूचियां बनाई गई हैं। मतलब जिस तरह हर संघीय व्यवस्था में, हर संघीय सरकार में जो राज्यों का संघ होता है उसमें जो कानून बनाने की व्यवस्था होती है, कुछ विषय पर कानून केंद्र सरकार बनाती है और कुछ विषय पर कानून राज्य की सरकार बनाती है। तो ये तो निश्चित होना चाहिए ना कि किस विषय पर केंद्र की सरकार कानून बनाएगी और किस विषय पर राज्य की सरकार बनाएगी। हमारे संविधान में भी इस बात को प्रमुखता से लिखा गया है। हमारे यहाँ जो संविधान को लिखा गया है तो इसमें बारह अनुसूचियां हैं। हमारे संविधान में बारह अनुसूचियां हैं और उस बारह अनुसूचियों में से जो सातवीं अनुसूची है, सातवीं अनुसूची, उस सातवीं अनुसूची में तीन विषयों का वर्णन किया गया है। ठीक, कि उसमें जो भी विषय आएंगे, तीन सूचियों का वर्णन किया गया है। पहला संघ सूची, दूसरा राज्य सूची और तीसरा समवर्ती सूची। मतलब सातवीं अनुसूची में तीन सूचियों का वर्णन है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। इसमें स्पष्ट रूप से उल्लेख है कि संघ सूची के में जितने भी विषय होंगे उन सभी विषयों पर केंद्र सरकार कानून बनाएगी। मतलब कि संघ सूची में जो भी विषय होगा उस पर केंद्र सरकार कानून बनाएगी। और यहाँ जो राज्य सूची है, इस राज्य सूची में जितने विषय दिए हुए हैं इस पर राज्य सरकार कानून बनाएगी, राज्य की सरकार बनाएगी। और एक है समवर्ती सूची, तो समवर्ती सूची पर जिन विषयों का वर्णन है समवर्ती सूची के अंतर्गत उन विषयों पर दोनों सरकारें कानून बनाएगी, केंद्र की सरकार भी बनाएगी और राज्य की सरकार भी बनाएगी, दोनों सरकार बनाएगी, केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार। तो अब हमको देखना है कि इनमें से कौन-कौन से विषय हैं और किस सूची में कितने कितने विषय हैं। तो ये जो केंद्र सरकार के लिए संघ सूची है, तो इस संघ सूची में संतानवे विषयों का वर्णन हमारे संविधान में किया गया, जिसमें से कुछ विषय मुख्य रूप से हैं। यहाँ जैसे रक्षा, किसी अपने देश की रक्षा की बात हो तो उस पर कानून केंद्र सरकार बनाएगा। विदेश मामले, एक देश से दूसरे देश के बीच अगर कुछ बातचीत करनी हो या किसी भी तरह का नियम कानून बनाना हो तो उस पर कानून केंद्र सरकार बनाएगा। बैंकिंग, संचार मतलब कम्युनिकेशन, मुद्रा मतलब पैसों की जो बात होगी तो केंद्र सरकार उस पर कानून बनाएगा। जैसे राष्ट्रीय महत्व के जितने भी विषय हैं, ठीक ना, नेशनल इम्पोर्टेंस के जो विषय हैं जिनका महत्व राष्ट्र में होता है और पूरे राष्ट्र को प्रभावित करते हैं, वैसे विषयों पर जिन पर पूरे देश में एक जैसी नीतियों की जरूरत है, एक जैसे कानून की जरूरत है, ठीक ना, तो इस सूची पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है और ऐसे संतानवे विषय हैं। संघ सूची में ऐसे कितने विषय हैं? संतानवे विषय हैं। अब राज्य सूची देखते हैं। राज्य सूची सूची के अंतर्गत कौन-कौन विषय आते हैं? तो राज्य सूची के अंतर्गत इसमें पुलिस, राज्य की जो पुलिस होती है वो राज्य सूची के अंतर्गत आती है। व्यापार, राज्य का जो व्यापार होता है, राज्य के अंदर जो भी व्यापार वाणिज्य होगा, कॉमर्स, वो सब राज्य सूची के अंतर्गत आएगी। कृषि, खेती राज्य के अंतर्गत। सिंचाई मतलब खेतों में जो पानी किया जाता है, वाटरिंग, उसके विषय पर कानून राज्य सरकार बनाएगी। तो इस जैसे प्रांतीय या क्षेत्रीय महत्व के जो विषय हैं जिनका महत्व राज्यों में है, किसी निश्चित क्षेत्रीय भूभाग पर है, उन क्षेत्रों पर, उन विषयों पर कानून राज्य सरकार बनाएगी। और इस राज्य सूची में हमारे संविधान में छियासठ विषय दिए गए हैं, इस बात को आप लोग याद रखेंगे। अगला है समवर्ती सूची। समवर्ती सूची, इसमें शिक्षा है, इस पर इस सूची में जितने भी विषय होंगे उस पर केंद्र और राज्य दोनों सरकारें कानून बनाएँगी। लेकिन किसी विषय पर अगर मतभेद हो जाता है कि एक ही विषय पर केंद्र ने भी कानून बना दिया और एक ही विषय पर राज्य ने भी कानून बना दिया, तो वैसी स्थिति में केंद्र के कानून को प्रमुखता दी जाएगी और केंद्र के कानून को ही माना जाएगा। तो समवर्ती सूची में देखिए क्या क्या है। शिक्षा है, वन है, मजदूर है, संघ है, विवाह है, उत्तराधिकार जैसे विषयों को रखा गया है जिन पर केंद्र और राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है। किंतु टकराव की स्थिति में अगर दोनों कानूनों के बीच में कुछ मतभेद हो जाता है, उस स्थिति में केंद्र का कानून मान्य होगा। और हमारे संविधान में समवर्ती सूची में सैंतालीस विषयों का वर्णन है। तो इस तरह से हमने देखा कि केंद्र सरकार के पास कानून बनाने की शक्ति ज़्यादा दी गई है। इसमें संघ सूची में संतानवे विषय हैं, राज्य सूची में मात्र छियासठ विषय हैं और समवर्ती सूची में मात्र सैंतालीस विषय हैं। तो इस आधार पर केंद्र सरकार के पास ज़्यादा विषय है तो केंद्र सरकार मजबूत हुआ, वो ज़्यादा विषय पर कानून बना सकता है।
और बहुत महत्वपूर्ण जैसे रक्षा, विदेश मामले, बैंकिंग, संचार, मुद्रा, इन सभी महत्वपूर्ण विषयों पर केंद्र सरकार को ही दिया गया है कानून बनाने के लिए। और कुछ ऐसे भी विषय होते हैं जो इन तीनों सूचियों में नहीं हैं, ना वो संघ सूची में है, ना राज्य सूची में है, ना समवर्ती सूची में। तो ऐसे विषयों को अवशिष्ट कहते हैं, ठीक ना। ऐसे विषयों को अवशिष्ट कहते हैं, यानी बचे हुए विषय जिनका जिक्र हमारे संविधान में नहीं हुआ है। तो जो इन सूचियों में नहीं है उन पर केंद्र सरकार कानून बनाएगी और यही कारण है कि केंद्र सरकार को मजबूत बनाती है। ठीक, इसमें एक प्रश्न भी है, आप उस प्रश्न को देखिए कि भारत में संघीय व्यवस्था में केंद्र ज़्यादा मजबूत है, इस कथन को उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए। तो आप यहाँ लिख सकते हैं कि संघ सूची में, संघ सूची में ज़्यादा विषय हैं तथा तथा अवशिष्ट विषय अवशिष्ट विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र का है, कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार का है, केंद्र को है, इसीलिए केंद्र ज़्यादा मजबूत है, इसीलिए केंद्र ज़्यादा मजबूत है। ठीक, चूँकि इस संघ सूची में ज़्यादा विषय हैं तथा अवशिष्ट विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र को है, इसीलिए केंद्र ज़्यादा मजबूत है। और दूसरा प्रश्न है, शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है। समवर्ती सूची मतलब वैसी सूची जिस पर दोनों कानून बनाएंगे, राज्य सरकार भी कानून बनाएगी और केंद्र सरकार भी कानून बनाएगी। तो शिक्षा किस सूची में है? समवर्ती सूची में है। अपने आसपास के दो दो ऐसे स्कूलों का नाम पता करके लिखिए जो केंद्र और राज्य सरकार ने बनाए हों। तो केंद्र और राज्य सरकार ने तो दो ऐसे स्कूल का नाम लिखिए जो केंद्र सरकार ने बनाए हैं। तो पहला है जवाहर नवोदय विद्यालय, जवाहर नवोदय विद्यालय, इसको केंद्र सरकार ने बनाया है। और दूसरा है, ये केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए विषय, केंद्र का, केंद्र सरकार, ठीक ना, केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया स्कूल। और दूसरा है केंद्रीय विद्यालय, उसका नाम ही है केंद्रीय विद्यालय। ये दोनों विद्यालय केंद्र सरकार बनाता है। और राज्य सरकार कौन-कौन विद्यालय बनाता है?
राज्य सरकार। तो राज्य सरकार का पहला जो है वो लिख दीजिएगा प्राथमिक विद्यालय, जिसमें पहली से पांचवी तक या आठवीं तक पढ़ाई होती है, प्राथमिक विद्यालय। और दूसरा है इसका माध्यमिक विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय। तो प्राथमिक राज्य सरकार द्वारा बनाए गए स्कूल हो गए प्राथमिक विद्यालय और माध्यमिक विद्यालय, ठीक ना। तो ये पहला और ये दूसरा, दो स्कूल जवाहर नवोदय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया है और राज्य सरकार द्वारा बनाया गया विद्यालय होता है प्राथमिक विद्यालय और माध्यमिक विद्यालय, जिसमें नौवीं दसवीं की पढ़ाई होती है, इसको माध्यमिक विद्यालय कहते हैं। और आखिरी प्रश्न है कि किसी ऐसे विषय का पता कीजिए जो इन तीनों सूचियों में दर्ज ना हो, इस पर कानून कौन बनाएगा। तो सिंपल सा है, अभी जो है जैसे कंप्यूटर, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, जिस समय कानून बना था सॉफ्टवेयर, जिस समय कानून बना था उस समय कंप्यूटर सॉफ्टवेयर नहीं था, इसलिए यह किसी विषय में नहीं डाला गया। या फिर साइबर क्राइम, साइबर क्राइम, ये जो दो विषय हैं ये कानून बनने के समय में नहीं थे, इसलिए इन पर कानून बनाने का अधिकार साइबर क्राइम जैसे विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र को है। किसको है? केंद्र को है। इस तरह से आपके तीनों प्रश्न हो गए। भारत में संघीय व्यवस्था में केंद्र ज़्यादा मजबूत है, इस कथन को उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए। दूसरा, शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है, अपने आसपास के दो दो ऐसे स्कूलों का नाम पता करके लिखिए जो केंद्र और राज्य सरकार ने बनाए हो। और तीसरा है, किसी ऐसे विषय का पता कीजिए जो इन तीनों सूचियों में दर्ज न हो, इस पर कानून कौन बनाएगा। तो इस तीनों के उत्तर आपको मिल चुके हैं। इस तरह आपका जो worksheet 11 है यह खत्म होता है और आगे भी इस चैनल पर आपके worksheet आते रहेंगे, इसलिए हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें।
Yeah.